खबरे जो आपको सीधे जोड़ती हैं हमसे जिनका आपकी जिन्दगी पर होता है सीधा असर खबरों की वही तस्वीर बिना बत्ले बिना डर जजबा सच का लिए सच दिखाते हैं जहां देश में मड़ीपुर हेंसा को ले करके गमासान मचा हुआ है वहीं हम आपको बता दें दिल दैला देने वाली घटना उत्तरप्रदेश के प्रयाग राज से आ रही है जाम मैलाओं को यूपी पुलिस ने निवस्तर कर उनके साथ अशलील हरकते की है और ये गिनावनी वारदात उत्तरप्रदेश के प्रयाग राज में ही गटी है नमस्कार मैं हमित कश्यप और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स नियूज हमारे साथ में प्रिड़ित वो मैलाएं हैं जिनके साथ में अब अब अर्दरता की यूपी पुलिस ने बोलें दिखवा रहे हैं ये जो प्रयाग राज का कौन जा थाना था क्या पुलिस वालों ने किया था थाना उत्राओं है और जिल्ला प्रयाग राज लगाया जाता है हम लोगों के साथ बहुत गंदी हरकत हुई मेरे घर से उठा के हम लोगों को पुलिस वालों ने मारते पिटते घसीट के बिना किसी वज़ा का पुलिस वालों ने ले गया और थर्ट डिगरी इस्तमाल किया, टॉचर किया कपड़े उतार के हम लोगों को मारा गया, पीटा गया, बेल्ट से, डंडे से इदर के उदे एका थिज आप बेट से मार रहे थें और बोले कि और अगर बाहर निकलने के बाद अगर तुम लोग कहीं और गई न तुम लोग पर उलटा केस कर देंगे कि यहां तुम लोग हाथ चोड़ी के हो आपके भी कपड़े उतारे गए हैं उतारे गए हैं कौन कौन पुलिस वाले थे परकास थे चुशान थे और यह क्यों रहे हैं संतोस थे यानि कि वहां पर जिला इस तरवर कोई कारवाई नहीं हुए नहीं है मेरे पर साथ वहीं भी किया मगर में सर पकड़ के दीवाल में लड़ा दिये और वहीं मार रहे थे और बहुत गंदी गंदी बाते और सुलोप बहुत गंदी तरीके से चू रहे थे यह आप लोगों को जो थर्ड डिगरी पुलिस ने टॉर्चर किया है तो इसके उपर क्या जो आप लोग उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी से गौहर लगाने हैं हमको लोग नियाओ चाहिए बस इंसाफ चाहिए बस इंसाफ नहीं मिलगा हम लोग शेषाइट कर लेंगे अपने आपको में चारो बेहने खतम कर लेंगी ठीक है और जो प्रसासन प्रसासन उसकी जि तो मैं सुसाइट हम लोग चारो बेहनों कर लेंगे तो आज यहां पर आसवाशन यही मिला है कि उनके पुलिस वाकर्मी पर कारवाही होगी हाँ दिखवा रहे हैं तो आप लोगों के जो कपड़े थाने में उतारे गए वो महिला पुलिस द्वारा करा गया कि पुरू नह गया कि पुलिस वाले थे थे तो यह सब हैं वो पीडित महिलाएं जिनके साथ में मड़ी पुरहेंसा जैसी घटना को यूपी पुलिस के थाने की पुलिस ने इनके साथ में घटना को अंजाम दिया इन्हें निवस्तर कर किस तरीके से इनके साथ में बरबरता की किस तरीके से इनको थर्ड डिगरी टॉर्चर दिया और जहां देश में मड़ीपुर हेंसा में मैला को नगन करकर खुले आम बगा जहां यूपी पुलिस खुद मैलाओं के कपड़े उतार कर उन्हें थाल डिग्री टॉर्चर दे कर उनके उपर अत्या चार कर रही है अब देखने वाली बात यह है कि उत्तरप्रदेश की योगी सरकार किस तरीके से इस मामले को संग्यान में लेती है और मैलाओं को न्याए दिलाने की बात करती है और वहीं पर इन्होंने बात भी कही है कि अगर इनको न्याए ने मिला तो यह सभी लोग आदमहत्या कर लेंगे क्योंकि इतनी शर्मिंदगी भरी जिने से इनका क्या फाइदा है जिसके चलते यह अब माने थोई इनके साथ अश्लील हरकते होई कई न कई पुलेस की बरखास्तगी और उनके निलंबन की बात भी कही रही है कि जब तक नहीं हो जाएगा तब तक यह चैन से नहीं बैटेंगी योगी सरकार के पास यह आज लेके आई है कि इस तरीके की जो घटना उत्तर प्रदेश के प्रियागराच के थाने में घटी है उसको ले करके जिम्मेदार अधिकारी कारवाई करेंगा आप देखते रहे हैंगामा टाइम्स नियू से योगी प्रदीब के साथ महमित कश्य लखनाउत के मुख्य मंतरी आवास से जाज़ा चाहता हूं नमस्कार